सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दूं, ये कोई स्पॉन्सर और प्रमोशन वीडियो नहीं है, ये सिर्फ एक नॉलेज के लिए वीडियो मैंने बताया है, जिसमें आप लोग इस वीडियो को देख के अगर Gaming pc असेंबल करना चाह रहे हैं वो ईजिली कर पाएंगे। तो देने करते वीडियो करते हैं स्टार्ट, प्लीज़ वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिएगा। सो हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में लेके आऊँ आप लोगों के लिए काफ़ी कम बजट में Gaming pc. अगर आप लोग एक YouTube चैनल स्टार्ट करना चाह रहे हैं और उसमें गेमिंग प्ले करना चाह रहे हैं तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा सबसे लो बजट में पीसी जो आपका तैयार हो जाएगा पच्चीस हज़ार रुपये में। सो फ्रेंड्स, चलिए बता दो इसमें यूज़ होने वाली कॉन्फ़िगरेशन की कौन कौन सा प्रोसेसर और कौन से एसएसडी आपको इसमें यूज़ करनी है और कौन सा मदरबोर्ड आपको इसमें लगाना पड़ेगा जो आपका इस बजट में जो पीसी तैयार हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट और स्टेप बाय स्टेप आप लोग इस वीडियो को फॉलो करिएगा और क्या क्या मैं पार्ट्स बता रहा हूँ वो आप लोग नोट्स करके ऑनलाइन मंगा के असेंबल भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स की जो आपके Gaming pc की स्पीड को डिसाइड करता है कि कितनी स्पीड आपके पीसी को मिलने वाली है और क्या परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, इस पीसी में यूज़ करने वाले हैं जो प्रोसेसर वो आपको बता दूं, इसमें मैं यूज़ करने वाला हूँ राइजन का three thirty two hundred G processor. जिसको फ्रेंड्स इस प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको रेडियन वेगा एट का ग्राफिक्स इसमें इनबिल्ड मिलेगा जो आपके गेमिंग परफॉर्मेंस को काफ़ी बेटर बनाएगा। बात करते हैं इसमें यूज़ होने वाले कैचे मेमोरी की, जो आपको कैचे मेमोरी इसमें देखने को मिलेगी वो मिलेगी सिक्स एम बी की। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसकी मैक्सिमम हाई स्पीड की, तो आपको इसमें फोर गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम स्पीड देखने को मिलने वाली है। बात करते हैं इस प्रोसेसर के प्राइस की, तो आपको ये प्रोसेसर अमेज़ोन पर सेवन ट्रिपल नाइन का मिल जाएगा, जहां आप लोग इसे ऑनलाइन परचेस कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए प्रोसेसर का तो फाइनल हो गया कि कौन सा प्रोसेसर आपको यूज़ करना है। अब बता दूं इसमें मदरबोर्ड, तो मदरबोर्ड आपको यूज़ करना है गीगाबाइट का चार सौ पचास गेमिंग एक्स मदरबोर्ड, जो काफ़ी अच्छी स्पीड आपको प्रोवाइड करने वाला है और बाकी इसमें आपको एसएसडी का स्लॉट भी मिल जाएगा। बात करते हैं इसकी पोर्ट्स की फ्रेंड, तो आपको इसमें एच डी एम आई पोर्ट और इसमें यू एस बी पोर्ट्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा यू एस बी पोर्ट देखने को मिलने वाली है। इसमें आपको थ्री पॉइंट ज़ीरो की चार यू एस बी पोर्ट मिल जाएंगी और नॉर्मल टू यू एस बी पोर्ट देखने को मिल जाएंगे। बाकी इसमें आपको एच डी एम आई और ऑडियो जैक भी सारे मिल जाएंगे और इसमें आपको पी एस टू भी साथ में मिल जाएगा, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, जिसमें आप यू एस बी और पी एस टू दोनों तरीके के कीबोर्ड माउस यूज़ कर पाएंगे। प्राइस की बात करें फ्रेंड्स, तो ये मदरबोर्ड आपको अमेज़ोन पर सात से आठ हज़ार की रेंज में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अभी बाकी रह गया हमारा रैम, तो इसमें आपको बता दूं इसमें रैम कौन सी यूज़ करने वाला हूं मैं। इसमें मैं रैम यूज़ करूँगा एडाटा की, जो है eight G B D D R four और ये बत्तीस मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड के साथ आती है, क्योंकि गेमिंग के लिए काफ़ी अच्छी स्पीड के लिए आपको ठीक ठाक रैम लगानी पड़ती है। तो फ्रेंड्स, इसमें एडाटा की मैं बत्तीस वाट्स की eight G B D D R four use करने वाला हूँ। अगर आप लोगों का बजट थोड़ा ऊपर हो तो आप लोग इससे भी ज़्यादा जी बी की रैम यूज़ कर सकते हैं, जैसे सोलह जी बी भी कर सकते हैं, तो काफ़ी अच्छी स्पीड आपको और भी देखने को मिल जाएगी। ये बात करते हैं अब इसमें यूज़ करने के लिए स्टोरेज की, तो स्टोरेज के लिए फ्रेंड्स इसमें लगाना है एस एस डी, जो आपको काफ़ी अच्छी स्पीड प्रोवाइड कर पाए और कोई भी अच्छा ब्रांड देख के आप इसमें एस एस डी लगा सकते हैं, जैसे कि एक डब्ल्यू डी हो गया, आपका सी गेट है, तो आप इसमें किसी भी ब्रांड अपने यूज़ के हिसाब से लगा सकते हैं जो आपको तीन हज़ार से चार हज़ार के अंदर मिल जाएगी। और इसमें यूज़ करने वाला हूँ मैं, इसी रेंज में आपको पाँच सौ जी बी की एस एस डी मिल जाएगी और मैं इसमें M dot two N V M E S S D use करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसमें पावर सप्लाई की। तो कम से कम आपको इसमें 450 वाट की पावर सप्लाई यूज़ करना पड़ेगी और मैं इसमें एंड की ई स्पोर्ट पावर सप्लाई यूज़ करने वाला हूँ, जिसका प्राइस होने वाला वाला है सोलह सौ इकसठ रुपये, जो अमेज़ोन से आप लोगों को ईजिली मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स लास्ट में रह गया हमारा इस पीसी के लिए कैबिनेट। कैबिनेट के लिए मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ एंड की स्पोर्ट आइस 100 टी जी और ये काफ़ी लो बजट में कैबिनेट है जो आप लोगों को अमेज़ोन पे देखने को मिल जाएगी। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप लोग इसे परचेस कर सकते। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा लो बजट पीसी इस रेंज में तैयार हो जाएगा, जिसके मैं आपको सारे पार्ट्स के लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग इसे परचेस कर सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग भी इसे सारे पार्ट्स ऑनलाइन परचेस करके असेंबल कर सकते हैं अगर आप लोगों को असेंबलिंग की नॉलेज है। और अगर आप लोग असेंबल कराना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं, मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा। सो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। प्लीज़ सपोर्ट को बनाए रखिए, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।